आज का हमारा पहला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर, जैसा कि दिया गया है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जवाहरलाल नेहरू को किस जेल में कैद किया गया था। हमारे पास ऑप्शंस हैं अहमदनगर किला, आगरा जेल, वाराणसी जेल या फिर गोरखपुर जेल। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन सही होगा हमारा फर्स्ट ऑप्शन, यानी भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जवाहरलाल नेहरू को अहमदनगर किले जेल में कैद किया गया था। आइए देखते हैं इस क्वेश्चन को डिटेल में कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान अंग्रेजों द्वारा ऑपरेशन शून्यकाल शुरू किया गया था, जिसमें नौ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को कांग्रेस के सभी वरिष्ठ नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया था। गांधी जी को पुणे के आगा खान पैलेस में रखा गया था, जबकि अन्य सदस्यों को अहमदनगर किले में रखा गया था। आपको बता दें कि जवाहरलाल नेहरू को अहमदनगर किले में कैद किया गया था और उसी समय कांग्रेस को एक गैर संवैधानिक निकाय घोषित किया गया था और इसे प्रतिबंधित कर दिया गया था। चित्तू पांडे के नेतृत्व में बलिया में एक अस्थायी सरकार का गठन किया गया था और प्रदर्शनकारियों ने सोलह अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को बलिया जेल पर हमला करके नेताओं को मुक्त कर दिया था। अब देखते हैं कि भारत छोड़ो आंदोलन के बारे में महत्वपूर्ण तथ्य कौन कौन से थे। तो चौदह जुलाई उन्नीस सौ बयालीस को वर्धा में कांग्रेस की कार्य समिति ने ब्रिटिश भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव पारित किया था और इसकी सार्वजनिक घोषणा से पहले एक अगस्त को प्रयागराज में तिलक दिवस मनाया गया था। आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को ऑल इंडिया कांग्रेस बॉम्बे के ग्वालिया टैंक मैदान में मिले और भारत छोड़ो आंदोलन के प्रस्ताव को मंजूरी दी गई थी और यह घोषणा की गई थी कि भारत में स्वतंत्रता और लोकतंत्र की स्थापना के लिए भारत में ब्रिटिश शासन की तत्काल समाप्ति अत्यंत आवश्यक हो गई है। भारत छोड़ो आंदोलन को अगस्त क्रांति के रूप में भी जाना जाता है और इस आंदोलन का लक्ष्य भारत से ब्रिटिश साम्राज्य को समाप्त करना था। तो उम्मीद करते हैं ये क्वेश्चन आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं Raj Bahadur R R study zone में आपका स्वागत करता हूं। ये आज का हमारा पांचवा सेशन है, यानी U P triple S C P T, U P S I, U P A S I special है ये हमारा सेशन। ये महत्वपूर्ण प्रश्नों की कुछ श्रृंखला है जिसमें आपकी आगामी परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को हमने रखा है। अगर ये सेशन आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास भी शेयर करिएगा। और अगर अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दीजिएगा, जिससे कि आपको इंपॉर्टेंट वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस भी मिलते रहें। और अगर अभी तक हमारे पिछले वीडियोज़ को, यानी अभी तक हमने चार वीडियो यूपी पीटी स्पेशल से रिलेटेड हमने अपलोड कर दिए हैं, अगर आपने अभी तक उन वीडियोज़ को नहीं देखा है तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर दी गई प्लेलिस्ट पर जाइए और उन वीडियोज़ को देख सकते हैं। तो आइए देखते हैं फिर अगला क्वेश्चन आज का हमारा क्या है। तो ये रहा आपकी स्क्रीन पर आज का हमारा अगला क्वेश्चन कि किस झील को कश्मीर के मुकुट में गहना के रूप में भी जाना जाता है। हमारे पास ऑप्शंस हैं उलर झील, मानसर झील या मानसरोवर झील, डल झील या फिर शीशनाग झील या शेषनाग झील। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन सही होगा ऑप्शन सी, यानी डल झील को कश्मीर के मुकुट में गहना के रूप में भी जाना जाता है। आइए इस क्वेश्चन का डिटेल डिस्कशन करते हैं कि श्रीनगर में डल झील स्थित है, जो केंद्र शासित प्रदेश जम्मू और कश्मीर की राजधानी है। डल झील एक मिथ्या नाम है क्योंकि कश्मीरी में डल का अर्थ है झील। यह कश्मीर में पर्यटन और मनोरंजन के लिए अभिन्न है और इसे कश्मीर के मुकुट में गहना या श्रीनगर का गहने के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ मछली पकड़ने और जल संयंत्र कटाई में वाणिज्यिक संचालन के लिए भी यह एक महत्वपूर्ण स्रोत है। यह अठारह वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र को आवरण करता है और इसके तैरते हुए बगीचों सहित एक प्राकृतिक आर्द्रभूमि का हिस्सा भी है। आइए आपको बताते हैं वुलर झील के बारे में। तो हर मुख पर्वत की तलहटी पर स्थित वुलर झील एशिया की दूसरी सबसे बड़ी ताजे पानी की झील है। यह दो सौ वर्ग किलोमीटर के कुल क्षेत्र में फैला हुआ है, जिसकी लंबाई लगभग चौबीस किलोमीटर है, जबकि इसकी चौड़ाई आपको बता दें दस किलोमीटर है। यह झील बारामूला रोड के पास संगरमा में सोपुर और बांदीपोर शहरों के बीच स्थित है। वुलर झील का पानी का मुख्य स्रोत झेलम नदी है। इस झील में इसके केंद्र में एक छोटा द्वीप भी है जिसे जेना झील भी कहा जाता है। इस द्वीप का निर्माण राजा जैनुल अबीदीन ने करवाया था। मानसर झील के बारे में अगर आपको बता दें तो यह एक और नाम है मानसरोवर झील, यानी मानसर झील को मानसरोवर झील के नाम से भी जाना जाता है। इसे नवंबर दो हज़ार पाँच में रामसर सम्मेलन के रूप में नामित किया गया था। और शेषनाग झील के बारे में बता दें तो शीशनाग झील या शेषनाग झील ये अमरनाथ गुफा के मार्ग पर स्थित है। अगला क्वेश्चन है हमारा कि किस बांध यानी कौन सा बांध ब्यास नदी पर स्थित है। हमारे पास ऑप्शंस हैं भाखड़ा नागल बांध, थीन बांध, शाहपुर बांध या फिर शाहपुर कांडी बांध या पोंग बांध। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन सही होगा फोर्थ ऑप्शन, यानी पोंग बांध ब्यास नदी पर स्थित है। आइए इसके बारे में बात करते हैं। पोंग बांध ब्यास नदी पर बना बांध है। ये हिमालय में रोहतांग ला से ब्यास नदी निकलती है, यानी हिमालय में रोहतांग दर्रे से ब्यास नदी निकलती है और यह सतलज नदी के साथ विलीन हो जाती है जो अरब सागर में गिरती है। इसका वैदिक नाम विपाशा है। यह हिमाचल प्रदेश और पंजाब में बहती है। पोंग बांध हिमाचल प्रदेश में स्थित है और इसकी ऊंचाई एक सौ तैंतीस मीटर है। भाखड़ा नागल बांध की बात करें तो भाखड़ा नागल भाखड़ा नागल बांध सतलज नदी पर स्थित है। ये बिलासपुर में यानी हिमाचलपुर हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर में स्थित है। थीन बांध को रणजीत सागर बांध के भी नाम से जाना जाता है। ये पंजाब में स्थित है, रावी नदी के तट पर। शाहपुर कांडी बांध ये रावी नदी पर स्थित है, ये पंजाब में स्थित है। रणजीत सागर बांध से ये ग्यारह किलोमीटर नीचे की ओर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या वाला मरुस्थल कौन सा है? ऑप्शन है हमारे पास सहारा, गोबी, थार या फिर कलहारी मरुस्थल। तो आपको बता दें कि थार मरुस्थल जो है ये विश्व का सर्वाधिक जनसंख्या वाला मरुस्थल है। आपको बता दें कि थार रेगिस्तान या थार मरुस्थल भारत का सबसे बड़ा मरुस्थल है, जिसे ग्रेट इंडियन मरुस्थल भी कहा जाता है। ये भारत और पाकिस्तान के बीच एक प्राकृतिक सीमा रेखा बनाती है। यह दुनिया में सबसे अधिक जनसंख्या वाला रेगिस्तान है, जिसका जनसंख्या घनत्व तिरासी यानी तिरासी व्यक्ति पर वर्ग किलोमीटर है। सहारा मरुस्थल की बात करें तो सहारा मरुस्थल यह विश्व का सबसे बड़ा गर्म मरुस्थल है। यह अफ्रीक उत्तरी अफ्रीका में स्थित है। सहारा रेगिस्तान में पृथ्वी पर सबसे कम जनसंख्या घनत्व पाया जाता है। गोबी मरुस्थल की बात करें तो गोबी मरुस्थल एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल है, जो चीन और मंगोलिया के ऊपर सोलह सौ यानी एक हज़ार छह सौ किलोमीटर लगभग एक हज़ार मील में फैला हुआ है और यह दुनिया का पांचवा सबसे बड़ा मरुस्थल है। कलहारी मरुस्थल की बात करें तो यह सहारा के बाद अफ्रीका में दूसरा सबसे बड़ा मरुस्थल है। इसका जनसंख्या घनत्व दो दशमलव छह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। अगला क्वेश्चन कि निम्न में से किस राज्य में मानसून सबसे पहले पहुंचता है? हमारे पास ऑप्शंस हैं असम, पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र या फिर केरल। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन सही होगा ऑप्शन फोर्थ, यानी केरल राज्य में मानसून सबसे पहले पहुंचता है। दक्षिण पश्चिम मानसून की अरब सागर शाखा सबसे पहले भारत के तटीय राज्य केरल के पश्चिमी घाट से टकराती है और ये उत्तर की ओर बढ़ती है और पश्चिमी घाट के तटीय क्षेत्रों में बारिश प्रदान करती है। इस प्रकार यह क्षेत्र दक्षिण पश्चिम मानसून से वर्षा प्राप्त करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। और सर्दियों के दौरान भारत को ग्रीष्मकाल और उत्तर पूर्व मानसून में दक्षिण पश्चिमी मानसून हवाएं मिलती हैं। दक्षिण पश्चिमी मानसून दो शाखाओं में आता है, एक है बंगाल खाड़ी की शाखा और दूसरी है अरब सागर की शाखा। अरब सागर की ओर का मानसून जो है ये थार रेगिस्तान पर एक कम दबाव का क्षेत्र बनाता है, जबकि बंगाल की खाड़ी के मानसून की तुलना में काफ़ी मजबूत भी है। मानसून की बंगाल की खाड़ी के ऊपर से बहती है और उत्तर पूर्वी भारत और बंगाल की ओर जाती है।
दक्षिण पश्चिम मानसून की हवाएं देश के अधिकांश हिस्सों में भारी वर्षा लाती हैं, जबकि दक्षिण पश्चिम मानसून की शुरुआत को प्रभावित करने वाले कारक हैं कि तिब्बती पठार पर तीव्र निम्न दबाव का गठन है, हिंद महासागर के दक्षिण में स्थायी उच्च दबाव सेल, उपोष्णकटिबंधीय जेट स्ट्रीम, अफ्रीकी ईस्टर जेट या फिर उष्णकटिबंधीय पूर्व जेट। नेक्स्ट है इंटर ट्रॉपिकल कंजर्वेंस जोन अर्थात I T C Z. दक्षिण पश्चिम मानसून की तीव्रता को प्रभावित करने वाले निम्नलिखित कारक हैं कि तिब्बती पठार पर कम दबाव और दक्षिण हिंद महासागर पर उच्च दबाव की क्षमता, सोमाली जेट, सोमाली करंट, द्विध्रुवीय हिंद महासागर, वाकर सेल की हिंद महासागरीय शाखा है। जबकि असम में सामान्य मानसूनी बारिश होती है। और दक्षिण पश्चिम मानसून की अगर बात करें तो दक्षिण पश्चिम मानसून की बारिश जून के तीसरे सप्ताह से शुरू होती है और सितंबर के मध्य तक जारी रहती है। तो आज का हमारा अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में शुरू किए गए श्रम पोर्टल का उद्देश्य क्या है। ऑप्शन है हमारे पास श्रम कानूनों के प्रवर्तन में पारदर्शिता और जवाबदेही लाते हैं, श्रम मंत्रालय की नीतियों को जमीनी स्तर पर लागू करना है, या फिर प्रभावी प्रवासी श्रमिकों के लिए राज्य और राष्ट्रीय स्तर के कार्यक्रमों के निर्माण को सुचारू बनाने के लिए, या बाल श्रम मुक्त समाज के लक्ष्य को प्राप्त करना है। तो आपको बता दें कि श्रम शक्ति पोर्टल का उद्देश्य है कि प्रवासी श्रमिकों के लिए राज्य और राष्ट्रीय स्तर के कार्यक्रमों के निर्माण को सुचारू बनाने के लिए श्रम शक्ति पोर्टल शुरू किया गया है। आपको बता दें कि श्रम शक्ति एक राष्ट्रीय प्रवासन सहायता पोर्टल है। हाल ही में जनजातीय कार्य मंत्रालय ने प्रवासी श्रमिकों के लिए राज्य और राष्ट्रीय स्तर के कार्यक्रमों के निर्माण को सुचारू बनाने के लिए एक राष्ट्रीय प्रवासन सहायता पोर्टल यानी श्रम शक्ति शुरू किया गया है। प्रवासी श्रमिकों के लिए एक प्रशिक्षण मैनुअल श्रम साथी भी शुरू किया गया था। ये आदिवासी प्रवासी श्रमिकों से संबंधित डेटा एकत्र करने और उन्हें मौजूदा कल्याणकारी योजनाओं से जोड़ने के लिए शुरू किया गया था। श्रम शक्ति के माध्यम से विभिन्न आंकड़ों को दर्ज किया जाएगा, जिसमें जनसांख्यिकीय प्रोफाइल, आजीविका विकल्प, कौशल मानचित्रण और प्रवासन पैटर्न शामिल हैं। ये उन श्रमिकों को सशक्त बनाने में मदद करेगा जो आमतौर पर रोजगार और आय सृजन की तलाश में पलायन करते हैं। बात करें प्रौद्योगिकी के माध्यम से शासन में सुधार, तो श्रम सुविधा पोर्टल जो है ये श्रम कानूनों को लागू करने में पारदर्शिता लाने और अनुपालन की जटिलता को कम करने के लिए श्रम और रोजगार मंत्रालय ने एक एकीकृत वेब पोर्टल श्रम सुविधा पोर्टल विकसित किया गया है। इस पोर्टल की चार मुख्य विशेषताएं हैं, जिसमें से हैं कि ऑनलाइन पंजीकरण की सुविधा के लिए इकाइयों को विशिष्ट श्रम पहचान संख्या यानी एल I N आवंटित की जाएगी।
जिसमें उद्योग द्वारा अलग अलग रिटर्न दाखिल करने के बजाय स्वप्रमाणित और सरलीकृत एकल ऑनलाइन रिटर्न दाखिल करना होगा। नेक्स्ट है श्रम निरीक्षकों द्वारा बहत्तर घंटों के भीतर कंप्यूटरीकृत निरीक्षण रिपोर्ट जारी की जाएगी और शिकायत का समयबद्ध और प्रभावी निवारण किया जाएगा। नंबर दो है कि राज्यों के साथ श्रम सुविधा पोर्टल का एकीकरण करना। इसमें है कि श्रम सुविधा पोर्टल के साथ राज्यों का एकीकरण चल रहा है, डेटा साझा किया जा रहा है और लिन को राज्य श्रम प्रवर्तन एजेंसियों द्वारा कवर किए गए प्रतिष्ठानों को आवंटित किया जा रहा है। नंबर तीन है स्टार्टअप इंडिया। इसके बारे में बात करें तो श्रम केंद्रों को छह केंद्रीय श्रम अधिनियमों के तहत श्रम निरीक्षण से छूट की सुविधा प्रदान की जा रही है, जो श्रम सुविधा पोर्टल के माध्यम से स्वप्रमाणित घोषणाएं प्रस्तुत करते हैं। नेक्स्ट है नंबर चार कि पोर्टल संतुष्ट का शुभारंभ। तो श्रम मंत्रालय की नीतियों को जमीनी स्तर पर लागू करना। पोर्टल संतुष्ट एक कार्यान्वयन निगरानी प्रकोष्ठ है जिसे लेबर और रोजगार मंत्रालय द्वारा जनवरी दो हज़ार बीस में शुरू किया गया था। पोर्टल जमीनी स्तर पर सार्वजनिक योजना, सार्वजनिक सेवाओं, उनकी पारदर्शिता, जवाबदेही, योजनाओं और नीतियों के विवरण को संबोधित करता है और यह पोर्टल का उद्देश्य है कि श्रमिकों और नियोक्ताओं की शिकायतों के त्वरित निवारण को संबोधित करना है। नेक्स्ट है पेंसिल पोर्टल। तो पेंसिल पोर्टल क्या है, इसके बारे में बात करें तो केंद्रीय गृह मंत्रालय ने नो चाइल्ड लेबर यानी पेंसिल पोर्टल के लिए प्रभावी प्रवर्तन मंच का शुभारंभ किया है। पेंसिल एक इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म है जिसका उद्देश्य है कि केंद्र, राज्य और जिला सरकारें नागरिक समाज और आम जनता को बाल श्रम मुक्त समाज का लक्ष्य प्राप्त करना है। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश को पी एम किसान सम्मान निधि योजना के लिए किस श्रेणी में सम्मानित किया गया है। ऑप्शन है हमारे पास अधिकतम लाभार्थियों, तेज कार्यान्वयन, भौतिक सत्यापन या उचित शिकायत निवारण। तो आपको बता दें कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन सही होगा ऑप्शन बी यानी सेकंड वाला ऑप्शन, कि उत्तर प्रदेश को पी एम किसान सम्मान निधि योजना के लिए तेज कार्यान्वयन श्रेणी में सम्मानित किया गया है। आइए देखते हैं इसके बारे में कि उत्तर प्रदेश को पी एम किसान सम्मान निधि योजना के तेजी से क्रियान्वयन की श्रेणी में सम्मानित किया गया है। यूपी में दिसंबर दो हज़ार अठारह से मार्च दो हज़ार उन्नीस की अवधि के दौरान लगभग एक दशमलव तिरपन करोड़ किसानों को इस योजना के तहत नामांकन किया गया था, जिसमें केंद्रीय कृषि और परिवार कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर द्वारा यह पुरस्कार प्रदान किया गया है। यह पुरस्कार शीर्ष प्रदर्शन करने वाले राज्यों और जिलों को पी एम किसान सम्मान निधि योजना के तहत दिया गया है। यह इस योजना के दूसरे वर्ष के पूरा होने के अवसर पर दिया गया था। कर्नाटक की बात करें तो कर्नाटक को अधिकतम लाभार्थियों की श्रेणी में सम्मानित किया गया है, जो लगभग सत्तानवे प्रतिशत यानी सत्तानवे प्रतिशत है।
और महाराष्ट्र की अगर बात करें तो महाराष्ट्र को प्रभावी भौतिक सत्यापन की श्रेणी में नब्बे प्रतिशत और उचित शिकायत निवारण की श्रेणी में साठ प्रतिशत से सम्मानित किया गया है। अरुणाचल अरुणाचल प्रदेश की बात करें तो अरुणाचल प्रदेश को अधिकतम संख्या में आधार सत्यापन की श्रेणी में सम्मानित किया गया है, जो कि अट्ठानवे प्रतिशत है। हिमाचल प्रदेश को भौतिक सत्यापन और शिकायत निवारण की श्रेणी में सम्मानित किया गया है। बात करें लाहौल और स्पीति जिले को तो ये आधार सत्यापन के लिए सम्मानित किया गया है, जबकि कांगड़ा जिले को भौतिक सत्यापन के लिए सम्मानित किया गया है। पीएम किसान सम्मान निधि योजना के बारे में बात करें तो ये पीएम नरेंद्र मोदी द्वारा शुरू की गई एक प्रमुख योजना है जो चौबीस फरवरी दो हज़ार उन्नीस को शुरू की गई थी। इसका उद्देश्य है कि खेती योग्य भूमियों वाले किसानों को छह हज़ार रुपये वितरित करना। यह राशि सीधे लाभ हस्तांतरण द्वारा दो हज़ार रुपये की तीन किस्तों में दी जाएगी। अगला क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन आरेखित मांसपेशियों का एक उदाहरण है? ऑप्शंस दिए गए हैं कि भुजाओं की मांसपेशियां, नंबर दो नेत्र में पुतली या परितारिका की मांसपेशियां, नेक्स्ट है हृदय संबंधी मांसपेशियां और अगला ऑप्शन है कि पैरों की मांसपेशियां। तो आपको बता दें कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन सही होगा सेकंड वाला, यानी नेत्र में पुतली या पारितारिका की मांसपेशियां हैं, ये आरेखित मांसपेशियों का एक उदाहरण है। नेत्र में पुतली या पारितारिका की मांसपेशियों को पुपिल मसल्स के नाम से भी जाना जाता है। शरीर में तीन प्रकार की मांसपेशियां मौजूद होती हैं। नंबर एक धारीदार मांसपेशी, आरेखित मांसपेशी, हृदय की पेशियां, यानी धारीदार को रेखित मांसपेशी के नाम से भी जाना जाता है। धारीदार अर्थात रेखित मांसपेशी मनुष्य में कुल शरीर के वजन का एक बड़ा कार्य है। धारीदार मांसपेशी यानी रे, रेखित मांसपेशी अंगों को हिलाने और शरीर की मुद्रा बनाए रखने के लिए सिकुड़ती हैं। उन्हें अक्सर कंकाल की मांसपेशी भी कहा जाता है। आरेखित पेशी मूल रूप से अनैच्छिक पेशी है और इसे चिकनी पेशी के रूप में भी जाना जाता है। ये मांसपेशियां मूल रूप से आंख की परितारिका, मूत्रवाहिनी और फेफड़ों की ब्रांकाई में पाई जाती हैं। नेक्स्ट लिगामेंट की अगर बात करें तो लिगामेंट एक रेशेदार संयोजी ऊतक है जो हड्डियों को हड्डियों से जोड़ता है। नेक्स्ट है कांड्रा मांसपेशियों को हड्डी से जोड़ता है, यानी कांड्रा मांसपेशियां जो हैं ये हड्डी से जोड़ती हैं, यानी कांड्रा जो है ये मांसपेशियों को हड्डी से जोड़ता है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस पत्रकार ने लखनऊ बाय शीर्षक से अपनी आत्मकथा लिखी है? ऑप्शंस दिए गए हैं विनोद मेहता, आलोक मेहता, नरेंद्र मोहन या प्रतीश नंदी। तो आपको बता दें कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन सही होगा पहला वाला ऑप्शन, यानी विनोद मेहता ने लखनऊ बाय शीर्षक से अपनी आत्मकथा लिखी है।
विनोद मेहता के बारे में बात करें तो विनोद मेहता एक भारतीय पत्रकार, संपादक और राजनीतिक टिप्पणीकार थे। ये उन्नीस सौ पंचानवे से दो हज़ार बारह तक आउटलुक के संस्थापक यानी प्रधान संस्थापक भी थे, प्रधान संपादक भी थे और the Pioneer, the Sunday Observer, the Independent और the Indian post जैसे प्रकाशनों के संपादक भी रहे थे। विनोद मेहता ने लखनऊ बाय शीर्षक से अपनी आत्मकथा लिखी थी। वे कई पुस्तकों के लेखक भी थे। मेहता एक टीवी पैनलिस्ट थे और अक्सर टाइम्स now पर न्यूज़ होर और C N N I B N में नौ बजे इंडिया जैसे टीवी शो में दिखाई देते थे। वो एडिटर्स गिल्ड ऑफ इंडिया के अध्यक्ष थे और संक्षेप में बीबीसी वर्ल्ड सर्विस और बीबीसी रेडियो पर लेटर फ्रॉम इंडिया के लेखक और प्रस्तुतकर्ता भी थे। आलोक मेहता की अगर बात करें तो आलोक मेहता एक भारतीय पत्रकार, टीवी प्रसारक और लेखक हैं। दो हज़ार नौ में उन्हें भारत सरकार से पद्मश्री का नागरिक सम्मान मिला था, यानी पद्मश्री से सम्मानित किए गए थे। मेहता का काम अल्पसंख्यकों के लिए शिक्षा और स्वास्थ्य सुविधाओं सहित सामाजिक कल्याण के मुद्दों पर केंद्रित है। उन्होंने दो साल तक एडिटर्स गिल्ड ऑफ इंडिया के अध्यक्ष और चार साल तक महासचिव के रूप में कार्य किया है। इसके अलावा वो राष्ट्रीय एकता परिषद, भारतीय प्रेस परिषद के सदस्य और राजा राम मोहन राय पुस्तकालय फाउंडेशन, राष्ट्रीय पुस्तकालय सलाहकार बोर्ड और Prem Bhatia memorial trust, Kusumanjal foundation के ट्रस्टी भी रहे हैं। नरेंद्र मोहन की बात करें तो नरेंद्र मोहन एक भारतीय उद्योगपति, अध्यक्ष और भारत के सबसे अधिक बिकने वाले हिंदी समाचार पत्र दैनिक जागरण के प्रसाक प्र, प्रकाशक, जागरण प्रकाशन के प्रबंधन निदेशक भी थे। स्वर्गीय नरेंद्र मोहन अपनी समर्पित पत्रकारिता और गहरी सादगी और ईमानदारी के लिए प्रसिद्ध थे और आज अखबार को अपनी बेजोड़ स्थिति में ले जाने के लिए तीस संस्करण, एक विशाल उन्नीस मिलियन पाठक, देश के सबसे बड़े प्रभावशाली समाचार पत्रों में से एक होने के अलावा ये प्रसिद्ध थे। जागरण समूह में गुप्ता परिवार की उनसठ दशमलव दो प्रतिशत हिस्सेदारी है। स्वर्गीय नरेंद्र मोहन के बड़े बेटे संजय गुप्ता जागरण के संपादक और सी ई ओ हैं। प्रतीश नंदी की बात करें तो प्रतीश नंदी एक भारतीय कवि, चित्रकार, पत्रकार, सांसद, मीडिया और टेलीविज़न व्यक्तित्व, पशु कार्यकर्ता और फिल्मों, टीवी और स्ट्रीमिंग सामग्री के निर्माता भी हैं। वो महाराष्ट्र स्थित पार्टी शिवसेना का प्रतिनिधित्व करने वाले भारतीय संसद के ऊपरी सदन राज्यसभा के सदस्य भी थे। वो अंग्रेजी में कविता की चालीस पुस्तकों के लेखक हैं और उन्होंने बंगाली, उर्दू और पंजाबी के अन्य लेखकों की कविताओं का अंग्रेजी में अनुवाद भी किया है और साथ ही ईसा उपनिषद के एक नए संस्करण का भी अनुवाद किया है। इनके अलावा उन्होंने कहानियों और गैर काल्पनिक पुस्तकों के साथ साथ संस्कृत संस्कृत से शास्त्रीय प्रेम कविता के अनुवाद की तीन पुस्तकें भी लिखी हैं।
अगला क्वेश्चन है कि मार्च दो हज़ार इक्कीस में अपराध की रोकथाम और आपराधिक न्याय पर चौदहवें संयुक्त राष्ट्र कांग्रेस को निम्नलिखित में से किस शहर में आयोजित किया जा रहा है? ऑप्शन है हमारे पास ओसाका, क्योटो, हिमोजी, नगोया। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन सही होगा क्योटो, यानी मार्च दो हज़ार इक्कीस में अपराध की रोकथाम और आपराधिक न्याय पर चौदहवें संयुक्त राष्ट्र कांग्रेस को क्योटो में शहर क्योटो शहर में आयोजित किया जा रहा है। आपको बता दें कि अपराध की रोकथाम और आपराधिक न्याय पर चौदहवां संयुक्त राष्ट्र कांग्रेस मार्च सात बारह दो हज़ार इक्कीस में जापानी शहर क्योटो में आयोजित किया जा रहा है। आयोजन में आपराधिक न्याय से संबंधित प्रमुख मुद्दे, अपराध की रोकथाम के लिए रणनीति और कानून के शासन को बढ़ावा देने और अपराध के सभी रूपों को रोकने में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग पर चर्चा की जाएगी। उन्नीस सौ सत्तर के बाद पहली बार जापान इस कांग्रेस की मेजबानी कर रहा है। अपराध और अपराध की रोकथाम के लिए संयुक्त राष्ट्र कांग्रेस अपराध, अपराध की रोकथाम और आपराधिक न्याय के विषयों पर संयुक्त राष्ट्र प्रायोजित कांग्रेस है, जो हर पाँच साल में आयोजित की जाती है। ये संयुक्त राष्ट्र मादक पदार्थ एवं अपराध कार्यालय यानी U N O D C द्वारा आयोजित किया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि मई दो हज़ार इक्कीस में माउंट न्यारागोंगो में विस्फोट हुआ है। ये माउंट न्यारागोंगो पर्वत जो है ये किस देश में स्थित है? ऑप्शन है हमारे पास Indonesia, Central African Republic, Congo लोकतांत्रिक गणराज्य या फिर युगांडा। तो आपको बता दें कि माउंट न्यारागोंगो जो हाल ही में चर्चा में है, ये कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य का एक पर्वत है। आपको बता दें कि तेईस मई दो हज़ार इक्कीस को यानी हाल ही में कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य में स्थित माउंट न्यारागोंगो में विस्फोट हुआ है। इससे आसमान लाल हो गया है और शहर की सड़कों पर गंधक की तेज गंध फैल गई है। ज्वालामुखी में आखिरी बार दो हज़ार दो में विस्फोट हुआ था, जिसमें लगभग दो सौ पचास लोगों की जान चली गई थी और लावा ने हवाई अड्डे के रनवे सहित शहर का लगभग एक बटे पाँचवा हिस्सा भी नष्ट कर दिया था। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से संगीतकार और वाद्य यंत्रों की जोड़ी दी गई है, इसमें आपको बताना है कि कौन सा कथन सत्य नहीं है। पहला ऑप्शन है शिव कुमार शर्मा बांसुरी, बिस्मिल्लाह खां शहनाई, जाकिर हुसैन तबला या फिर रविशंकर प्रसाद सितार। तो आपको बता दें कि शिव कुमार शर्मा ये बांसुरी से संबंधित नहीं है। तो आपको बता दें कि शिव कुमार शर्मा संतूर वादक थे। वे केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर से ताल्लुक़ रखते हैं। उन्होंने दो हज़ार ग्यारह में यानी दो हज़ार ग्यारह में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार भी जीता है।
संतूर यह एक ट्रेपोजाइड के आकार का अंकित डसलीमर का एक तार वाला वाद्य यंत्र है। प्राचीन संस्कृत ग्रंथों में इसे सततंत्री वीणा भी कहा जाता था। ये हैं शिव कुमार शर्मा, आप देख सकते हैं। और संतूर की अगर बात करें तो ये रहा आपका संतूर जो एक वाद्य यंत्र है। अगला है बिस्मिल्लाह खां सहनाई के उस्ताद हैं, जबकि जाकिर हुसैन तबला वादक हैं और रविशंकर प्रसाद सितार वादक हैं। अगला क्वेश्चन है कि परसेवरांस रोवर के पेट से जुड़ा किसका इंजेनिटी हेलीकॉप्टर अप्रैल दो हज़ार इक्कीस में मंगल की सतह पर लैंड हुआ है? ऑप्शन हैं ई एस ए, नासा, रेस्कोस रेस्कोस्मोस या फिर जाक्सा। तो आपको बता दें परसेवरेंस रोवर के पेट से जुड़ा नासा इंजेनिटी हेलीकॉप्टर अप्रैल दो हज़ार इक्कीस में मंगल की सतह पर लैंड हुआ है। आपको बता दें कि परसेवरेंस रोवर के पेट से जुड़ा नासा का इंजेनिटी हेलीकॉप्टर चार अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को मंगल की सतह पर लैंड हुआ है। इसकी दृढ़ता के साथ लगभग चार सौ इकहत्तर मिलियन किलोमीटर की यात्रा करने के बाद रोवर के पेट से इंजेनिटी को हटा दिया गया था और ग्यारह अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से पहले इसका पहला उड़ान प्रयास होने की उम्मीद नहीं है। नासा की अगर बात करें तो नासा का मुख्यालय वाशिंगटन डी सी यानी यूनाइटेड स्टेट्स में। इसके संस्थापक हैं ड्वाइट डी आइजनहावर और इसकी स्थापना एक अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठावन को की गई थी। अगला क्वेश्चन है कि द्विपक्षीय अभ्यास वरुण दो हज़ार इक्कीस का उन्नीसवां संस्करण पच्चीस से सत्ताईस अप्रैल को शुरू किया गया था। ये अरब सागर में आयोजित किया गया था। तो कौन से दो देशों के बीच वरुण दो हज़ार इक्कीस द्विपक्षीय नौसेना अभ्यास चालू किया गया था यानी शुरू हुआ था? ऑप्शन है हमारे पास भारतीय रूसी नौसेना, भारतीय जापानी नौसेना या भारतीय सिंगापुर नौसेना या भारतीय फ्रांसीसी नौसेना। तो आपको बता दें कि द्विपक्षीय भारतीय फ्रांसीसी नौसेना अभ्यास वरुण दो हज़ार इक्कीस का उन्नीसवां संस्करण पच्चीस से सत्ताईस अप्रैल को अरब सागर में आयोजित किया गया था। यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन सही होगा ऑप्शन डी। तो आपको बता दें कि द्विपक्षीय भारतीय फ्रांसीसी नौसेना अभ्यास वरुण दो हज़ार इक्कीस का उन्नीसवां संस्करण पच्चीस अप्रैल से सत्ताईस अरब सागर में आयोजित किया गया था। दोनों नौसेना की इकाइयों इकाइयां तीन दिवसीय अभ्यास के दौरान समुद्र में उच्च गति के नौसेना संचालन करेंगी, जिसमें उन्नत वायु रक्षा और पनडुब्बी रोधी ड्रिल, जोरदार फिक्स्ड और रोटरी विंग फ्लाइंग ऑपरेशन, सामरिक युद्धाभ्यास, सतह और एंटी एयर आर्म्स फेयरिंग, तलमार्ग पुनःपूर्ति और अन्य समुद्री सुरक्षा संचालन शामिल होंगे। भारतीय नौसेना अभ्यास के लिए guided missile stealth destroyer I N S Kolkata, guided missile frigate I N S Tarkash और I N S Talwar, forty two B Sea King, fleet support ship I N S Deepak और Chetak integrated helicopter, Kalvari class पनडुब्बी और P eight I long range maritime patrol aircraft भेजेगी। फ्रांसीसी नौसेना की अगर बात करें तो फ्रांसीसी नौसेना विमान वाहक चार्ल्स डी गॉल द्वारा सन्निहित किया जाएगा, जो एक राफेल एम बॉम्बर और कैमन एम और डुपिन हेलीकॉप्टरों के साथ साथ क्षितिज श्रेणी के वायु रक्षा विध्वंसक सेवेलियर पॉल, एक्वटाइन वर्ग बहुमिशन फ्रिगेट एफेरनेस प्रोवेंस और कमांड और सप्लाई शिप युद्ध से लैस होगा। भारतीय नौसेना की अगर बात करें तो भारतीय नौसेना की स्थापना सोलह सौ बारह ईस्वी में स्थापना की गई थी। इसके कमांडर इन चीफ राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद हैं। नौसेना स्टाफ के प्रमुख यानी सी एन एस की अगर बात करें तो एडमिरल करमवीर सिंह हैं। ये अप्रैल दो हज़ार इक्कीस तक है। फ्रांसीसी नौसेना की अगर बात करें तो इसकी स्थापना सोलह सौ चौबीस ईस्वी में हुई थी और फ्रांसीसी नौसेना के chief staff chief of staff हैं पियरे वांडियर, ये अप्रैल दो हज़ार इक्कीस तक है। तो उम्मीद करते हैं आज का सेशन आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो उम्मीद करते हैं सारे क्वेश्चंस आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गए होंगे। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक करिए, कमेंट करिए। अगर आपको किसी भी टाइप का क्वेश्चन पूछना है तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thank you.